हाई फ्रेंद्स कैसे हैं आप सभी, तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बता रही हूं जिससे आप मेंस, बमेंस और किर्द के स्वेटर में इस जो पोकेट है इसका नाम है घूप बॉकëट ठीक है इसको आप इसली बना सकते हूँ ठीक है तो बहुत easy style में बताऊंगी और मैं बहुत ही मतलब असान तरीके से पताऊंगी ताकि आपको जो है असानी से समझा जाए ठीक है तो again कह रही हूँ एक बार आप जो इसे बिन script करके देखेंगे तो easily समझा जाए ठीक है और ऐसी trick में क अचल ये अंगे मेरा इश्रग बना हूँ है तो अब मैं जो है इस में क्या करना है आप कोटी रख लेजिए चाय्जा आप हुडी रख लीजिए तो आप में क्या करना है जो फ्रंट साइड है ना उसको पकड़ना है ठीक है और इसके फंदे यहां ट्रांसफर करने है ठीक है तो मैं फंदे ट्रांसफर करती हूँ तो देखिए फंदे मैंने उठा दिये है तो आप जो है 33, 34, 35 जितने भी उठा सकती हो तो मैं इसमें जो है टोटल रो जो है मैं इसमें एट लूँगी ठीक है पहले प्लाइन ही करते भी जाना है मैंने तो अब मैंने क्या करना है अब ट्रक लिवर का इस्तेमाल करना है जो सिम्पल कैरीज वाली होगी उन्हें पिछी की तरफ करना है ठीक है तो अब मैंने दोनों साय से निकान ना है बराबर बराबर ठीक है अब फिर वैसे हैं इस तरह से इस तरह की ट्रिक में आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हों तो इस तरह की ट्रिक में बहुत प्यारी मतलब आपकी आइटम स्यार होती है तो मैं वन वाइवन करके शेयर करूंगी और जल्दी ही मैं इस ट्रिक में आपको जो एक ब पूरे मैंने देखे सारे के सारे क्लोज कर दिये ठीक है तो यहां मैंने एट रो ले थी तो आपने फिर अगेन एट रो यहां पर लेनी है अब मैंने इसे फोल्ड करना है इसे फोल्ड करना है तो इस तरह से पहले साइडिंग का इस तरह से ठीक है अगेन इस तरह से इस तरह से यह मैं फोल्ड कर दिया है यह मेरा बॉर्डर बनी किया है ठीक है अब मैंने क्या करना है इन्हें इक्विल्स में ला लेना है ठीक है इक्विल्स में ला लिया है मैंने इस तरह से, अब मैंने क्या करना है, अब अंदर के लिए मैंने, मतलब पॉकिस के अंदर के लिए मैंने जो है, सीजे सीजे जो है, प्लैन रो लेनी है, बटन मैंने बंद कर दिया है, ठीक है, बटन मैंने बंद कर दिया है, अब मैंने क्या करना है प्लैन प्लैन रो लेनी है तो जितनी आपको पॉकिस की गहराई चाहिए तो मुझे इतनी ही बैस्क लगिये अब मैंने क्या कर देना है इसके अंदर इसे डाले हो ठीक हैं जितने प्लव बनाई है नहीं सब इस तरह से ठीक हैं अब अब यह मेरा बैग पले काया ठीक है तो अब मैंने इन फंदों को जितने फंदे में यहां है उतने ही मैंने ट्रास्फर करने है ठीक है एक फल्स होने चाहिए ठीक है इस तरह से अब मैंने जो है यह वाली बैक वाले फ्रेंट में ट्रास्फर की ठीक है अब सब के सब लैस करना है फिर मैं आपको अंदर स्टिचिंग करना अब दाऊंगी ठीक है इस तरह से आपकी अगुप पॉकेट ब्यूटिफूल बनके आ जाएगी इस तरह से यह राउन में बनके आ गया है तो आप चाहो तो इसे ऐसे भी रख सकते हो तो यहां पर एक ट्रिक ऐसे बताऊंगी जो बटन और काज वाली तो ऐसे भी रख सकते हो बंद करना हो पर हम तो इसमें एक्शुली हैंस टालते हैं तो यह मैंने जो है इसकी डेकरिश के लिए यहां पर आखे बने फ्रंट में इसे जो है राइट और लेफ्ट से जो है मैंने पिन अप करना है तो यह अंदर से इस तरह से ठेक है इस तरह से है और स्टिचिंग यहां से लेकर यहां तक यहां से लेकर यहां तक स्टिचिंग करनी है और इस तरह से यह ब्यूट पूटिफुल रेडी हो चुका है और मैंने आपको ट्रिक बता दिया है पॉकेट्स के तो इस तरह से आप जो है एक पॉकेट्स की ट्रिक से सभी को आप इस ट्रिक को जो है सभी में यूज कर सकते हैं मैं अगें कहती हूं मैंस बूमेंस बॉय किड्स स्पेशल सभी के लिए तो इस तरह से मेरे इस इस प्यूटिू शरक को लाइक, शियर, सिस्क्राइब जोरु करना है तो मेरी टेलिग्राम क्लासिस को जरुट आप जोईन कीजिये मैं अपना वर्चैफ नंबर जो है डिसेशन बॉक्स में शियर कर दूंगी थैंक यू